पेट विकार का मांसी कनेक्शन है इसके बारे में मैंने मेरे विडियो में काफी बार बोला हुआ है कि पेट विकार का मांसी कनेक्शन क्या होता है आज मैं आपको आताने वाला हूँ कुछ केस्टेडिस जिसमें एकदम क्लियरली शावित होता है कि पेट विकार का मांसी कनेक्शन है तो आए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दिपग केड़कर मैं मनोविकार सेक्ष्रोग सम्मों तता है विसन मुक्दी तग्य हूँ महाराष्ट में अकुला मुंबई पुने नागपूर यहां मारे हॉस्पिटल्स है जहां मनोविकार दता है विसनी लोगों को भरती करते है एक पभी मेरे पास में लड़का आया था उसका उसकी उमर आठा साल की है करीब करीब और ट्वेल्थ में उसको मेडिकल कॉलिग में उसको एंट्री लेनी के प्रवेश लेने का है और वह एक टिपिकल पेट विकार लेके आया कि भई साथ से बारा उसकी ट्यूशन रहती है रोज सुबर अभी वो नीट की तैयरी करने के लिए आकुला में स्पेशली आया हुआ है साथ से बारा उसकी ट्यूशन रहती है और साथ से बारा जब ट्यूशन रहती है तो उसको कुछ नहीं होता अच्छे से वो बैट आ है ट्यूशन में पढ़ाई करता है सब अच्छा कुछ होता है में बारा बज़े वो घर जाता है और बारा बज़े घर जएने के बाद में कि पीस काने वह तो सेनसेचन आता है वो जाता है टॉयलेट में में लेट्रीकम चुल रहहा था कुछ नहीं होता दो को चब श्रम के कि लेकर आठे लेकर तक पैसे बार इसको यह एक लड़का भी आयसा था उसका उलटा उसका यह था कि घर में जब रहता है तो कोई टेंशन नहीं है घर में अच्छा वाता हूँ रहा नहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं जैसा हिवा उस्को बार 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 फिलिंग लग गए और उस को पिर बीच बीच में जाना पड़ता है пред擂द और फिर उसको हुग होता है अच्छा भी दिखता नहीं है कि बार-बार मतलब कैसा कि इतने बार जाएंगा आ बैर पर कॉंसेंट्रेशन बीने होता पड़े में मे और गया पिक्या करना किसे राए गड़का जाना पड़े रुपस bites आनल गड़ेगा और बस में कोई रुकारीगा नहीं मतलब कोई रुकेंगा नहीं अभी वह आです 3 षब से उसको पुना हम एंगा उसको कम से कम लगते 12 गंटे छान पहले जाके आएंगा को अलगे उसका थिकानल सबस्का नी उसका इन दर Absolłość भा उसका बारा डर लग रोके पराOoh द gir रहा है कोई आगा पिर प्रवास करना तालता है तो यह जो पैट के बिकार है या बारबार टैंशन धिमाग में आने से बारबार टौइलेट जाना यह उसकी विचार आना तो इसको टेंशन क्यों वज़ए से हो सकता है या फिर उसको obsession जो है कि बार-बार विचार आना और actually लगने का नहीं विचार आते सिर्फ तो वो जो विचार आते हैं तो एक तो वो obsession हो सकता है या फिर उसको irritable bowel जो है कि tension आने से या एक बार वो दिमाग में conditioning बैठ गया एक बार conditioning हो गया कि वो situation और later in आना या वो situation later in नहीं आना और उसके वज़े से यह होता है उसके लिए behavior therapy है psycho therapy है हम hypno therapy करते है hypnosis करते है कुछ medicines भी देते है कि जिसके वज़े से उसका tension कम हो जाएगा और उसके वज़े से वह अच्छा हो सकता है कि उसको यह पता चलता है कि नहीं वह यह मेरे को बार बार विचार आ रहे है सिर्फ विचार है एक्चुली तो लगती नहीं पचीस बार करें विचार में इसको एपना लेज़् करूग और जब आप आपकी विचारों को देखेंगे आपकी विचारों उप और अबसे नहीं ए। बाड़ नहीं सकता हुँ और विचारों के इसको बाजिव myths में कि एसे लुग हमारे पास में आते नहीं है क्योंकि ऐसा होता है कि सइके 10 बौलाता होने यहको बागल पंथ हो गए हम यह कि पागलों के डॉक्टर के पास में अग झूरी हो ऐसा लोग बोलते है और बाकी डॉक्टर भी हमारे तरफ प्रेफर करते नहीं है तो यह जानकर्य होना ज़रूर है पम इसकी जानकर्य होना है द्रेुरूर कि कोई भी सीचुएशन में इसके जहां आपको आप झन врем unaware लगता है यह उसकती सिच्ट आपको यह पो सकता है और और इसका इलाज बिएर थेरपी साइको तरेपी मेडिसिन से हो सकता है आपके परिचे तैसे काफी सारे लोग होंगे उनको वीडियो जरूँज शेयर करो आपके वाट्सेयप ग्रूप के ओपर फेस्गूप के ओपर शेयर करो ताकि जारे स्यादा लोग उनको इसकी मतलब ज जाएगा आपको वीडियो अच्छा लागा तो जरूँज सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो और लोगों लोगों में जारे साथा फैल आफ सो थैंक्यू फॉर झाल